सर आपन काल भूगे कि कि दिशुमांचे गाडिवर के हल्ला सला तुम्ही याद प्रोज सच्चिमान पत्र सुदा लीना रहा है काय निमकी मागने आसेल विशेशता बाज़ापची जी नेतेट प्रविन दरेकर मंतर की राष्ट्रपती राजवत लागू करा सद्धेची रा परटी संगर्ष करनारी परटी है राष्ट्रपती राजवत लावाईचे कि नाई या संदर्बातला निरने गवर्नर करता आमी ये ती मागने करनाचे काय कारण नाई है एकस गोष्ट सांगतों आमी लड़ाहला तयार हो आणि कालची गोष्ट ही मुंबई पोलिसांचा इतियासा तील सर्वात लाजिर्वानी गुष्ट है येचा करन जड़ प्रोटेक्टी अफिशेली कलोन पोलिस्टेशनला येतात आणि त्या ठीकाने आले नंतर पोलिसांचा नाई सांगतात कि बाहर जाने उपरवक लोक जमा जालेले आहेत आणि हे लोक आमचावर हल्ला करना रहेत ये सांगितला नंतरी पोलिस्टेशन चा आवारात कि मा जवल हा हल्ला उतो येचा अर्थ एकतर पोलिसांचा हल्लेला समर्थन आये कि मा पोलिसाता इतके नाकाम जाले है कि ते आशा हल्ला समझले आवर देखेल रोकुशेकत नहे जेड प्रोटेक्टी चा संद कोणी ही सुरक्षित राणार नाई जर पोलिस जड़ प्रोटेक्टीला सुरक्षित ठीव शकत नस्तील आले तेंचा समोर उसलों दगड मारला जातो है आले तेचा नंतर ही फायर घाला देखेल तेनना भीती वाट्टे राज्य कोणाचा है आशा प्रकारे महाराष्ट्रा जुन्ड शाहिचा राज्य है या पुरुई पाहिलन होता पड़ मी एक गोश्टस पश्ट पढ़े सांगतों आमी घाबरत नाई जश्यास तसा उत्तर आमी देवुशक्तों मुंबई पुलीस के इतियास का सबसे शर्मनाक दौर चल रहा है और जिस प्रकार से पुलीस अपना करता हुए भूल कर केवल सरकार के दबाव में काम कर रही है ऐसा मुंबई में हमने पहले नहीं देखा विशेश रूप से किरिट सोमया जो जड़ प्रोटेक्टी है वो अफिशली इनफर्म करके पुलीस स्टेशन में आते है आने के बाद वो पुलीस को एक कहते है कि बहार सतरसी सो लोग जमा है और ये लोगों का प्लैन है मेरे उपर हमला करने का बावजूर उसके पुलीस उनको एक प्रकार से गुंदों के हवाले कर देती है और पुलीस के सामने इतना बड़ा पत्थर फेका जाता है उनको जान से मारने का प्रैस किया जाता है मुझे ऐसा लगता है ये बहुत ही गलत इस प्रकार की परिस्तिती है हम केंडर सरकार से यह निवेदन करने वाले हो तो पुलिस अपना करतव्य नहीं पहचानती उनके उपर कारवाई होनी चाहिए और अगर प्रोटेक्टी को प्रोटेक्ट नहीं किया जा सकता तो आम आदमी को पुलिस कैसे प्रोटेक्ट करेंगी साथ में मैं ये भी कहना चाहता हूँ कि जिस प्रकार से महाराष्ट में हनुमान चालीसा हम बुलेंगे ऐसा कहने वाले राणा पती-पत्नी को उनके घर में जाकर अरेस्ट की जाती है हनुमान चालीसा महाराष्ट में नहीं बुली जाएगी तो क्या पाकिस्तान में बुली जाएगी जिस प्रकार का ये सारा विवहर है और रात को महिला को कस्टडी में रखा जाता है और उनका कोई भी दोश उनके उपर सिद्ध नहीं होता है ऐसे समय जिस प्रकार की ये सारी कारवाई चल रही है मुझे तो लगता है कि महाराष्ट की सरकार एक महिला से इतनी डरी कि उनको लोग जमा करके उनके उपर हमला करने की नौबत आई इससे शर्मनाग बात क्या होसा काल चे भाष्णा मधे कि महाराष्टा मधे जाक्ति नेते आहे ते इतना इत गुजरात मधे सका जाता तानी ते निद्दें चे निमित तो नो गुजरात राज्याता तो विकास आहे तो केला जातो पहले आंदा तर द Yumna ली आत्मा चिंतन कराई कि ब्यागा क 나타iset संही जात करें महराश्रा में कायिधा में सव्य किस्तिंप स्टितिम दिशिती ऑ ग्रतॉ महराश्रामें पाच वरिष्णा अंतर पुना लोड शेडिंग दिशता है महाराष्ट्रा मदे महाराष्ट्रा चे दोंदों मंत्री जेल मदे याथ या अवस्ते मदे कोण तुमच्या कड़े गणार है आणि तही प्रिक्षा इमी कनफर्म केलेल नाई पण आज एका फार मोठ्या पत्रकाराचा ट्वीट मी वाचा दोतो त्या ट्वीट मदे तेनी असलीला है कि मौरीश चे पंतप्रदान जेमा महाराष्ट्रा मदे आत्ता आले त्यांच्या स्वागताला एक उपसच्यू पाठाउं देना ताला अड़े त्यांणा जी लग्जरी गाले अपलयाला दयाविलाकती ती गाली देखिल दिलीने साधी गाली तंश तन्ना दिली जर एका द्या राष्ट्राच पंतप्रदान औनना महारास्ट्रा मदे आश्या प्रकारे टेंचाफत विववर होना रसेल तर कोण कशाला महाराष्टरा तील तेमें कदी तरी आपलेकड़े एक दान नीट आत्मचिंतन करत पाहिलो पाईजे तर तुमचा लक्षा तील या महाराष्टरा ची ही अवस्ता तुम्हें आंटा